Hello friends, Sunita Sharma kitchen में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम लाए हैं आपके लिए बिल्कुल आसान तरीके से घर में रखे कुछ सामान से बनने वाले बाजार के महंगे गुलाब जामुन की रेसिपी। तो चलिए बनाने स्टार्ट करेंगे। video पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और video पूरा देखें, इसके बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो video आपको समझ में नहीं आएगी। तो बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई ले ली और उसमें हमने दो कटोरी करके इसमें डाल दिए हैं शक्कर के ले लिए, चीनी डाल दिए हैं इसमें और दो कटोरी इसमें पानी की डाल देंगे और दो इलायची को हम तोड़ के ऐड कर देंगे। और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आप इस तरीके से गुलाब जामुन बना के तैयार कर सकते हैं। थोड़े से डाल देंगे इसमें केसर के धागे। अब इसकी हम चिपचिपाहट की चाशनी तैयार कर लेंगे। आपको एक तार या दो तार की चाशनी तैयार नहीं करना है इसमें। तो देख सकते हैं चीनी हमारी अच्छी से मेल्ट हो चुकी है और बिल्कुल अच्छी से चाशनी तैयार हो चुकी है ये। तो अब इसके हम गैस बंद कर देंगे, इसको साइड में रख देंगे दूसरी गैस पे। और ये हमने ले लिए ब्रेड ले लिए, तो ब्रेड से हम आज गुलाब जामुन बनाने का तरीका बिल्कुल आसान बताएंगे, बिल्कुल परफेक्ट गुलाब जामुन बनेंगे आप इस तरीके से बनाओगे तो। तो ये हमने पाँच से छः ब्रेड ले लिए हैं। इसके जो भी है जो ये ब्राउन पार्ट है, इसके साइड के कॉर्नर है, उसको हमने कट करके अलग कर देंगे। तो इस तरीके से हम सभी ब्रेड के ये कॉर्नर अलग कर देंगे। और ब्रेड आप इसमें ताज़ा भी ले सकते हैं या पुरानी भी ले सकते हैं। आप छः से सात दिन की पुरानी ब्रेड भी लेंगे तो बहुत ही अच्छी एकदम इसका पाउडर बनके भी तैयार हो जाएगा। आप अगर पाउडर बनाओगे तो। तो हमने इसको इस तरीके से मैश कर लिए हैं। और अब इसमें डाल देंगे दो चम्मच के करीब इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर लेंगे। तो ये हमने दो चम्मच मिल्क पाउडर के ऐड कर लिए हैं। इसमें डाल देंगे घी एक चम्मच और थोड़ा सा डाल देंगे इलायची पाउडर फ्लेवर के लिए। और अब इसको थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध ऐड करके डो लगा के तैयार कर लेंगे। और प्लीज़ फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि video पसंद आए तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। और अभी तक आपने हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पे भी जाके फॉलो करें, वहाँ पे भी आपको नई नई रेसिपीज़ देखने को मिलेंगी। तो इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा करके इसको दूध डाल कर अच्छे से इसको सॉफ्ट कर लेंगे। और मैं बिल्कुल परफेक्ट तरीका लेके आई हूँ, आप इस तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल परफेक्ट गुलाब जामुन बनेंगे और बहुत ही सस्ते में बनके तैयार हो जाएंगे। और दूध आप एक साथ बिल्कुल भी ना ऐड करें, आपको नॉर्मल टेम्परेचर का दूध लेना है, इसमें गर्म दूध भी बिल्कुल भी नहीं ऐड करें। और थोड़ा सा ऐड कर देंगे इसमें एक पिंच इसमें मीठा सोडा ऐड कर देंगे।
तो अब इसको अच्छे से फूलने के लिए रख दिए। अगर आपका बैटर है जो ज़्यादा गीला लगे तो आप इसमें थोड़ी सी ब्रेड का टुकड़ा और कट करके ऐड कर सकते हैं और आपको इसी तरीके से इसको डो लगा के तैयार कर लेना है। तो देख सकते हैं डो हमने लगा के तैयार कर लिए, बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। इसमें आप थोड़ी सी ब्रेड और डाल लेना है आपको। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट तरीके से डो लग के तैयार हो चुका है ये। और इसको हमने 10 मिनट के लिए रख दिया था रेस्ट करने के लिए। बिल्कुल अच्छे से soft हो गया डो है जो परफेक्ट तरीके से तैयार हो चुका है। और अगर डो इस टाइम अगर टाइट लगे तो आप इसमें थोड़ा सा दूध और पानी या दूध ऐड करना है आपको, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। तो अब इस तरीके से इसकी गुलाब जामुन की लोई बना के तैयार कर लेंगे। और साइज़ आपके पसंद के अनुसार छोटा या बड़ा बना सकते हैं गुलाब जामुन की बॉल्स का। तो इस तरीके से हम बना के तैयार कर लेंगे बिल्कुल गोल शेप में। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से चिकनी इसकी बॉल तैयार हो चुकी है। तो सभी को हम बना के इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। तो आपको अगर बैटर है जो ज़्यादा गीला लगे तो उसमें तीन से चार आप ब्रेड को और टुकड़े करके डाल लेना है आपको। तो देख सकते हैं हमने सभी बॉल्स बना के तैयार कर लिए। तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। और आपको इस टाइम में बिल्कुल ध्यान रखना है कि आप एक साथ बिल्कुल भी ऐड ना करें, इसमें थोड़ा थोड़ा करके ही आपको फ्राई करना है बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे। नहीं अगर आप एक साथ इसमें डालोगे तो आपके गुलाब जामुन बहुत ही जल्दी फट जाते हैं इसमें तेल में जाने के बाद में। तो देख सकते हैं इनका कलर भी देख सकते हैं चेंज होने लगा है, बिल्कुल साइज भी इनका डबल हो चुका है। तो देखिए इनका कलर बिल्कुल अच्छे से ब्राउन कलर होने लगा है ये। और आपको इसको जब तक पकाना है कि अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर ना हो जाए, बहुत ही अच्छे से फूल भी रहे हैं ये। तो बिल्कुल परफेक्ट तरीका है, आप इसको आसान तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं घर में रखे कुछ सामान से ही। तो video पसंद आए तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। अभी तक आपने कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वहाँ पे जाके सब्सक्राइब करें। तो देखिए कितने परफेक्ट हमारे गुलाब जामुन बनके तैयार हो रहे हैं।
तो आपको एक साथ में तीन से चार अगर गुलाब जामुन फ्राई करोगे तो बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। इसमें देखिए हमारे थोड़े थोड़े इसमें क्रैक आने लगी है और बहुत ही soft बने हैं, इतनी अच्छी स्पंजी बने हैं ये गुलाब जामुन। मैं यकीन से बोल रही हूँ बहुत ही टेस्टी गुलाब जामुन बनने वाले हैं। आप इस तरीके से बनाओगे तो देख सकते हैं इनका कलर भी बिल्कुल परफेक्ट आया है ये। तो थोड़े से खर्चे में आप ढेर सारे गुलाब जामुन बना के तैयार कर सकते हैं। देख सकते हैं इनका कलर बिल्कुल परफेक्ट सिक के तैयार हो चुके हैं। तो इनको निकाल के हम एक प्लेट में डाल देंगे। डायरेक्ट आप चाशनी में भी डाल सकते हैं। चाशनी को आपको हल्की गुनगुनी करनी है, उसको दोबारा से गर्म करके। तो देखिए चाशनी हमने अच्छे से गर्म कर लिया है इसको। अब इसको गुलाब जामुन को डाल देंगे। तो इसी तरीके से जो बाकी बचे हैं उनको भी फ्राई करके तैयार कर लेंगे। और बिल्कुल इनके अंदर अच्छे से चाशनी जा रही है तो आप इसमें एक गुलाब जामुन पहले भी सेक के चेक कर सकते हैं, चाशनी में भी डाल के देख सकते हैं। अगर आपके गुलाब जामुन अच्छे से soft नहीं बन रहे तो आप उसमें थोड़ा सा मिल्क पाउडर और डाल सकते हैं। तो सभी गुलाब जामुन हमारे अच्छे से सिक के तैयार हो चुके हैं। तो इनको हम डेढ़ से दो घंटे के लिए चाशनी में डाल के रख देंगे कि अच्छे से चाशनी इनके अंदर जा सके। तो देखिए डेढ़ से दो घंटे हो चुके हैं, चाशनी को अच्छे से सोख चुके हैं। देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से इनका साइज है जो डबल हो चुका है, स्पंजी बन चुके हैं ये। तो आप इनका टेक्सचर देख के भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने परफेक्ट हमारे गुलाब जामुन बन के तैयार हुए हैं ये। तो हमने एक बाउल में इनको सर्व कर दिए हैं और बहुत ही soft स्पंजी गुलाब जामुन बने हैं। तो चलिए एक हम आपको कट करके दिखाएंगे। तो हमारे सिंपल तरीके से ब्रेड के गुलाब जामुन बनाने की video पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। video पसंद आए तो हमारे को कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया तो वहाँ पे भी जाके फॉलो करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज के लिए इतना ही, thank you.